हलो दोस्तो वेलकम टू माई चैनल दोस्तो आज हम बात करेंगे मसो के बारे मैं आपको कुछ टिप्स बताऊंगी आप उन में से कोई भी यूज करके आपके मसो कसे चुटकारा पा सकते हैं यह मसी बहुत जिद्धी होते हैं कहीं पर भी हो जाते हैं जिससे लोगों को प्स बताने वाली हूं सबसे पहले मैं आपको बताने वाली हूं हमको लेना है चूना चूना लेकर हमको क्या करना है चूने को थोड़ा सा हलका सा लगाना है मसे परी थोड़ा सा हलका चूना लगाकर आप छोड़ दो उसके बाद आपको लेना है अद्रक अद्रक का पीस ल है यह क्या होगा थोड़े दिन ऐसे लगाते जहिए ठोड़ा आपको सूजन होगी लेकिन अपने आप यह निकल आएगे यह अपने आप यह वाट्स जो है निकल आएंगे लेकिन ध्यान रखिएगा चूना किसी और जग़ पर इसकिन पर ना लगे सिर्फ डारक्ट अपको मस पर ही लगाना है जैसी आपने थोड़ा सा चूणा लगा उसके बाद आप अपने जिंजर को रब कर दीजिए इससे क्या है पूरी तर से चूणा रब हो जाएगा अंदर और दूसरा टिप में आपको बताओंगी एपल सिधार विनीगर आप एपल सिधार विनीगर को लगा क कॉटर में थोड़ा लेकर आप एपल सिधार विनीगर को जहां पर भी आपको मस्य है उसको डुबो के आप रख सकते हो उपर से टेप लगा सकते हो और आप पूरे दिन भी ऐसे रख सकते हो लेकिन जब आप खोलते हो तो आपको पूरी तरह से छोड़ देना है थोड़ी इसको करते हैं करते हां की वाइव निचे लेका तोस्तो निचे दीचे लेगा से तिसुत मेजर दोस्तों आपको बताना चाहँगी लेना है कैसि fan शाख से और कné गेर को अपने में ऑप गिर जाएंगे नरम होके अपने आप गिर जाएंगा आपको पता भी नहीं चाहिए लेकिन इनको थोड़ा टाइम लग सकता है क्योंकि हम नेच्रल उपाय कर रहें न हम क्या कर सकते मस्यों को रोज हमको रप करके मालिश करनी है मालिश करके उस जगह पे मस्य की जगह पे कैसर ओल से मालिश क अपने आप गिर गेंगे इसको एक दो महिना भी लग सकता है कितना बड़ा मस्य तो कैसर ओल अप्रोज दो बार लगाईए और इसे क्या होगा फूटेंग यह अपने आप गिरिए अपने थीक होंगे और दूसरी जीसे थोरी एन जिद्धी उभार होता है वाट्स में जो वहार होता है और गिल्टियां होती है हाड वाली जो भी हो कैस्टर अलसे अपके ठीक हो जाएगा दोस्तों फूर्थ टिप है जो हम पापड बनाते तो हम खारा यूस करते पापड का खारा सब जानते होंगे इसको यह थोड़ा हार्ड होता है देखने इसको आपको लेना है जैसे चंदन की लकड़ी हम पत्थर पे कैसे घिषते है थोड़ा पानी डाल कर अब को घिसना है उस यह घिसने के बाद आपको डोबार सुबह मस्ते अपको अपण नग नहें पर गिर जाएगा दोस्तो हलकी सूजन हो तो भी डरने की बात नहीं है और आप यह करते जाएगा आपको बहुत बिना निशान छोड़े आपका मसा निकल जाएगा दोस्तो आप देख रहे हैं न प्लेट में लेफ्ट साइड में सजी है और राइट साइब में चूना है सजी थोड़ा लाइट कलर का होता है इसलेटी कलर का तो आप इसको लगाईए और आपको फरक पड़ेगा दोस्तो आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक को सब्सक्राइब कीजेगा